अस्सलाम वालेकुम dear students, hope you are all fine. बेटा आज जो हमारा उन्वान है वो है आधे हरूफ की पहचान।
डियर स्टूडेंट्स, आज हम लिखेंगे आधे हरूफ की पहचान, यानी किस हरूफ की है आधी पहचान वो हम यहाँ पे लिखेंगे, है ना? ठीक। हाँ, पहले हम क्या लिखेंगे? हरूफ तहजी, क्योंकि हमें हरूफ तहजी से ही पता चले कि किस हरूफ में है आधे हरूफ की पहचान। चलिए बेटा, हरूफ तहजी का पहला हरूफ क्या है? अलिफ। अब मुझे बोलिए, अलिफ की आधी शक्ल है? नहीं है। ये पूरा हम अलिफ लिखेंगे, यानी अलिफ की आधी शक्ल नहीं है, अलिफ का आधा हरूफ नहीं है। अब हम बेटा बी लिखेंगे। बी की आधी शक्ल है, बी का आधा हरूफ है, यानी इस बी का आधा हमें लिखना है यहाँ पे, और नुक्ता लेके, इसका नुक्ता नीचे है, यहाँ पे भी नीचे आएगा। अब बेटा, अब है पिया। पिया का आधा हरूफ भी है, यानी पिया का आधा हरूफ भी है, पिया का आधा हम लिखेंगे। ये पिया है, हाँ पिया, ये जो पिया की शक्ल है, हाँ ये हम पूरा पिया। अब आधे हरूफ की पहचान पिया की क्या है? पिया का आधा, इसका मतलब है ये जो है ये पिया की आधी शक्ल है। इसके बाद है बेटा तिया। तिया की भी आधी शक्ल है, तिया का आधा हरूफ भी है। नुक्ते इसके ऊपर दो हैं, यहाँ पे भी आएंगे इसके ऊपर दो नुक्ते। तिया के बाद आता है बेटा टिया, शाबाश, टिया के अंदर छोटा सा तोय। अब टिया का आधा हरूफ भी है, टिया की छोटी शक्ल भी है। इस टिया को आधा करेंगे, हम लिखेंगे यहाँ पे यही आधा यहाँ पे, इसका मतलब है टिया का आधा हरूफ भी है। अब है बेटा सिया, सिया के अंदर हैं तीन नुक्ते, पहले दो फिर ऊपर की तरफ एक। अब सिया का आधा हरूफ भी है, यहाँ पे लिखोगे आप सिया का आधा हरूफ, नुक्ते ऐसे ही डालोगे। अलिफ का आधा हरूफ नहीं है, बिया का आधा हरूफ है, पिया का आधा हरूफ भी है, तिया का आधा हरूफ भी है, टिया का आधा हरूफ भी है और सिया का आधा हरूफ भी है। अब है बेटा जीम। जीम के अंदर है एक नुक्ता, आपको पता है जीम कैसे है। हाँ, ये जो बिया बिया पिया तिया टिया सिया ये एक जैसे हैं सारे, खाली इनके नुक्ते ही अलग अलग हैं और अलिफ की पहचान भी अलग है। अब है जीम, ये इसकी शक्ल अलग है। हाँ जीम, अब जीम का आधा हमें लिखना है ना, जीम की आधे शक्ल है, जीम का आधा हम लिखेंगे इतना यहाँ तक और नुक्ता लेके जीम की आधी शक्ल।
ये है बेटा चीम। चीम के अंदर होते हैं तीन नुक्ते। हाँ, पहले दो, फिर नीचे की तरह एक। अब चीम की आधी शक्ल भी है, चीम का आधा हरूफ भी है। अब है बेटा हाई। हाई का आधा हरूफ भी है। इसका हाई का आधा हम लिखेंगे। हाँ, ये पूरा हाई है, हाई का आधा, इसका मतलब है आधा हरूफ कितना है हाई का, यहाँ से यहाँ तक, बस इतना ही यहाँ पे लिखना है। जीम का आधा हरूफ भी है, चीम का आधा हरूफ भी है, हाई का आधा हरूफ भी है। अब हम बेटा यहीं पे लिखेंगे खाई का आधा हरूफ भी है। खाई का आधा हरूफ कितना आएगा? शाबाश, वेरी गुड, आपको पता है। हाँ, यहाँ पे लिखेंगे खाई का आधा हरूफ ऐसे ही और ऊपर एक नुक्ता। ये जो जीम, चीम, हाई और खाई ये एक जैसे हैं, खाली इनके नुक्ते ही अलग अलग हैं। हाँ, अब है खाई के बाद बेटा दौल। दाल का आधा हरूफ है नहीं है, वेरी गुड। दौल हम ऐसे ही लिखेंगे। हाँ, यहाँ पे छोटा सा करो। अब डॉल का आधा हरूफ, डॉल का आधा हरूफ भी नहीं है, ऊपर डालेंगे तोय। ज़ोल का आधा हरूफ है नहीं है, वेरी गुड। अब दौल, डॉल, ज़ोल ये छोटे शक्लें हैं, एक जैसे हैं, इनका आधा हरूफ भी नहीं है। हाँ, अब है रिया। रिया का आधा हरूफ है नहीं है। डिया का आधा हरूफ है नहीं है। हाँ, शाबाश, ये बात याद रखना है ना, किस किस का आधा हरूफ नहीं है। पहले अलिफ का आधा हरूफ हमने नहीं लिखा है, अलिफ का आधा हरूफ नहीं है। बिया का है, पिया, तिया, टिया, सिया, जीम, चीम, हाई, खाई का आधा हरूफ है। अब दौल, डॉल, ज़ौल, रिया, डिया, जिया का आधा हरूफ नहीं है और चिया का आधा हरूफ नहीं है। एक तो अलिफ का आधा हरूफ नहीं है और दौल, डॉल, ज़ौल, रिया, डिया, जिया, चिया, इनका आधा हरूफ नहीं है। ये जो बाकी हरूफ है उनका आधा हरूफ हमने लिखा है। अब चिया के बाद आता है बेटा सीन। मैंने बोला ना चिया, शाबाश, सीन। अब सीन का आधा हरूफ इतना ही है, ये पूरा सीन है, सीन का आधा कितना है? इतना। हाँ, यानी हमें यहाँ से यहाँ तक लिखना है। हाँ, कोई ऐसा लिखता है, अब कोई ऐसा लिखता है ना बेटा, शाबाश। अब है सीन का आधा हरूफ। अब है बेटा शीन। ये मैंने कल बोला छोटा सा दामन नुमा, यहाँ पे भी छोटा सा और फिर बड़ा दामन नुमा। लाइन के नीचे नहीं जाना है, पूरा खाया रखना है। ये सिंगल लाइन कॉपी है, लाइन पे लिखना है। हाँ, शीन के ऊपर तीन नुक्ते। अब शीन का आधा हरूफ भी है, शाबाश, ऊपर तीन नुक्ते। अब है सौद।
स्वाद का आधा हरूफ भी है। स्वाद के ऊपर नहीं है नुक्ता। हाँ, अब है ज़्वाद, ज़्वाद का आधा हरूफ है। अब है बेटा तोय। हाँ, ये यहाँ पे बिल्कुल बंद हो, हो, होना चाहिए। हाँ, यहाँ पे भी तोय पूरा आएगा, तोय का आधा हरूफ नहीं है। यहाँ पे फिर ऐसे आप करो, यहाँ इस खड़ी लकीर के नीचे जाना है। हाँ, अब है तोय, ऐसे ही है ज़ोय, ज़ोय का भी आधा हरूफ नहीं है, पूरी खड़ी लकीर, फिर यहाँ पे करो खड़ी लकीर के नीचे, हाँ ऊपर नुक्ता। तोय ज़ोय का आधा हरूफ नहीं है। अब है अन, अन का आधा हरूफ है। अब है गन, गन का आधा हरूफ भी है, शाबाश। अब है फिया, फिया का आधा हरूफ, यानी फिया का आधा हमें लिखना है, फिया का आधा ऐसे है। अब है कौफ, कौफ का आधा हरूफ भी है, शाबाश। कोई ऐसा लिखता है ना, कोई ऐसे लिखता है। हाँ, अब है कीफ, कीफ का आधा हरूफ कैसे है? हाँ, आधा ही है यहाँ तक। कीफ। गाफ का आधा हरूफ, शाबाश, यहाँ तक। गाफ की आधी शक्ल ऐसी है। हाँ, अब है लाम, लाम आप ऐसे, ऐसे लिखते हो, लाम की आधी शक्ल भी है। मीम, शाबाश, मीम की आधी शक्ल भी है, वेरी गुड। नून, नून की आधी शक्ल भी है, नून का आधे आधे हरूफ का पहचान भी है। वाव का नहीं है, वाव ऐसे करो यहाँ पे, यहाँ, यहाँ पे ऊपर। हाँ, हिया, हिया की आधी हरूफ की पहचान है। हमजा की नहीं है। अब है छोटा या, छोटा या की आधी हरूफ की पहचान। अब है बड़ा या, बड़ा या की आधी हरूफ की पहचान ऐसे, यानी ये जो छोटा लाकुटिया और बड़ा ये है, इसकी आधी हरूफ की पहचान ऐसी और ऐसी, हाँ इन दोनों की सेम है। हाँ, ये है बेटा आधे हरूफ की पहचान। हमने यहाँ पे सीखा है किस किस हरूफ की आधे हरूफ की पहचान है और किस की आधे हरूफ की पहचान नहीं है। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ हो, आया होगा। अल्लाह हाफ़िज़।